तो आज की वीडियो में बात करेंगे Maruti की एक ऐसी गाड़ी जिसे कि मेरे ख्याल से ना अब अपडेट हो जाना चाहिए, मतलब जिस हिसाब से, क्योंकि ये अभी एक ऐसी गाड़ी है जिसमें जो इंजन है ना वो अपडेट नहीं हुआ है। Maruti की ईको थी, ईको में भी जो है डुअल जेट इंजन जो है अपडेट हो चुका है। बस जो नेक्सा से जो है स्टार्टिंग वाली जो गाड़ी है ना इग्निस, ये अभी मैं उसी के अंदर बैठा हूँ। इसमें अब भी जो इंजन है ना वो सिंगल सिंगल इंजेक्टर वाला, मतलब कि जो सीरीज़ का पहले जो आता था यहाँ पर 1.2 लीटर का, वही जो है यहाँ पर आता है इसमें। तो अब इसको जो है कह सकते हैं ना आप कंसिडर कर सकते हैं, क्योंकि सबसे पहले तो सेफ्टी रेटिंग का तो छोड़ दो, देखो यहाँ सारी Maruti की गाड़ियाँ एक ही वो मतलब सेफ्टी रेटिंग में परफॉर्म एक वैसा ही रहता है। तो उसको ना देखते हुए अगर इग्निस की बात करी जाए, इसके डिज़ाइन की बात करी जाए, इसके कह सकते हैं लुक की बात करी जाए, एकदम अलग हैचबैक लगती है। ऐसा डिज़ाइन आपको नॉर्मली इंडिया में जो चलने वाली हैचबैक्स है ना बहुत कम रियली मिलता है। ऐसा लगता है कि किसी बाहर की जो है कह सकते हैं कंट्री की गाड़ी है, छोटे साइज में आपको देखने को मिलती है। अब यहाँ फ़िलहाल तो जो इसकी प्राइस है ना, नई अपडेटेड प्राइस, इसमें पंद्रह से बीस हज़ार रुपये बढ़ाए हैं। अब इसमें ना अगर अपडेट आता है, डुअल जेट इंजन आता है, तो मिनिमम टू मिनिमम में अगर मैं बात करूँ ना तीस हज़ार तो बढ़ेंगे, तीस से पचास हज़ार तो बढ़ ही जाएंगे अगर इसमें अपडेट आता है, क्योंकि जो बलिनो वाला इंजन आएगा, क्योंकि डुअल जेट इंजन और refinement B S six phase two जो है, इस हिसाब से आर एन डी जो नॉर्म्स हैं, आर एन जो है real time driving emission norm, उसके अकॉर्डिंग जो इंजन है वो तो अपडेट करना ही पड़ेगा। तो अपडेट होता है इसमें तो और बढ़ जाएगी इसकी प्राइस। तो अभी इग्निस लेना एक तरीके से समझा जो है समझदारी हो सकती है, क्योंकि Maruti का इंजन है, माइलेज तो देगा ही देगा, लेकिन एक बार चला के ज़रूर देखें आप इसे। और प्राइस एक बार मैं बताता हूँ इसकी। अभी मैं इसका सेकंड जो है टॉप वेरिएंट में बैठा हूँ। इसकी एक्स शोरूम ना जो रहती है वो अगर बात करी जाए इसकी एक्स शोरूम Zeta वेरिएंट की छः लाख सड़सठ हज़ार, six lakh sixty seven thousand देखने को मिलती है। तो ऑन रोड जाते जाते ये आठ लाख के बजट में आराम से आ जाती है। और वहीं अगर आप ना अभी जो दिवाली के आसपास अगर इसे लेते ना बेस वेरिएंट में, तो बेस वेरिएंट आपका छः लाख के नीचे नीचे आराम से मिल जा रहा था। तो प्राइस बढ़ी है, अब भी अगर बेस वेरिएंट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं आप। एक बार चला के जो है इसके इंजन का परफॉर्मेंस ज़रूर देखें। फीचर्स मैं बताता हूं आपको। अब सबसे बेस वेरिएंट जो है इग्निस का वो कॉस्ट कर रहा है पाँच लाख पचपन हज़ार रुपये का, और सात लाख के नीचे नीचे बेस वेरिएंट अब भी आपको आराम से मिलने वाला है इसमें। और अगर बेस ना लेके थोड़ा ऊपर की ओर जाते हैं, जैसा जो है ये Zeta वेरिएंट रहता है, Zeta में भी मोस्टली सारी चीज़ें दी रखी हैं, अभी भी दिखाता हूँ। इंटीरियर से स्टार्ट कर लेते हैं। सेकंड बेस डेल्टा की बात करें छः लाख नौ हज़ार का है। सबसे टॉप की बात करें जो इसका रहता है यहाँ पर जो है अल्फा सात लाख बत्तीस हज़ार का है। तो टॉप में ना जाके सेकंड टॉप में जा सकते हैं six lakh sixty seven thousand, जो कि अराउंड ऑन रोड आठ लाख में आराम से मिल जाएगा। तो उसमें क्या क्या मिलेगा, तो ये देखिए, एक तो ये स्क्रीन मिल जाएगी और एक इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन ये इसमें आपको जो है देखने को मिलेगा ही मिलेगा। और ये इसमें दो सेंटर रिमोट लॉकिंग चाबियाँ मिल जाएंगी आपको, जो कि ज़रूरत की चीज़ है ही आजकल, क्योंकि पैसिव एंट्री हर कोई चाहता है। नॉर्मल एसी मिलता है, ऑटोमेटिक एसी नहीं है। स्टीयरिंग की बात करूँ, फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग नहीं है, नॉर्मल टिल्ट टाइप का स्टीयरिंग है। और यहाँ पे टेलीफोनिक के कंट्रोल्स और यहाँ पे इसके कंट्रोल्स मिलेंगे। क्रूज कंट्रोल के लिए टॉप वेरिएंट में जाना है। और मीटर कंसोल की बात करें, मीटर कंसोल एकदम सिंपल सा आपको मिलेगा। यहाँ पर स्पीडो, यहाँ पर आरपीएम, यहाँ पे आपका छोटी एमआईडी मिल जाएगी। यहाँ से आप इसकी ब्राइटनेस भी सेट कर सकते हैं इस तरीके से। तो ये चीज़ें इसमें दी जाती हैं। और कलर भी देखें, कलर जो है इंटीरियर का वाइट और ब्लैक शेड में है। तो इंटीरियर में जो है डार्क कलर वाली भी कह सकते हैं ना, जो खासकर मेरे को पसंद नहीं आती है, वो चीज़ भी नहीं है। लेकिन थोड़ा बहुत ये गंदा होने वाला कलर है, तो थोड़ा मेंटेन तो रखना ही पड़ेगा इसमें आपको। और बाकी ये इसमें आपको सेवन इंच की screen, Android Auto, Apple CarPlay, ये सारी चीज़ें, स्मार्ट प्ले जो कि वैगनार में आता है, इसमें आपको देखने को मिलेगा। और बैक कैमरा नहीं रहता इसमें, वो टॉप में मिलेगा, या फिर आप इसमें तीन से चार हज़ार रुपये एड ऑन करवा के जो है डीलरशिप से या फिर बाहर से भी लगवा सकते हैं। बाकी यूएसबी ऑक्स, बारह वोल्ट का एक सॉकेट, और यहाँ पे स्पेस थोड़ा मिल जाएगा। और यहाँ पे हैंड ब्रेक, बाकी डे नाइट आईआरवीएम, ये ऊपर लैंप, यहाँ पर आपको सनवाइज़र पे वैनिटी मिरर, और यहाँ से आपको को ड्राइवर वाले पे टिकट होल्डर, इलेक्ट्रिकली फोल्डेबल और एडजस्टेबल, ये चीज़ भी आजकल बहुत मांगते हैं लोग, ये भी आपको इसमें मिल जाएगी। पावर विंडो आपको जो है ड्राइवर को ड्राइवर वाली और पीछे की वाली दोनों आपको देखने को इसमें मिलती हैं। अभी एक्सटीरियर की ओर चलेंगे और इसमें जो स्पीकर का सेटअप है वो आपको जो है चार स्पीकर का जो है इसमें मिल जाता है। और साथ ही साथ जो है यहाँ से अगर आप देखें, चार स्पीकर के साथ में आपको दो ट्विटर यहाँ पे एड ऑन इसमें मिल जाते हैं। तो ये तो मैंने फीचर्स बताए। और सीटें भी आप देखें ना, दोनों ही रियर में भी और फ्रंट में भी एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलते हैं। और हेडरेस्ट में अच्छे खासे आपको जो है आपकी हाइट भी अच्छी होती है ना, क्योंकि इसकी हाइट ना इग्निस की बलेनो से भी ज़्यादा है। यहाँ देखें ना कितना गैप बच रहा है, फाइव सेवन हाइट के अकॉर्डिंग सिक्स फीट का भी आराम से जो है कोई बैठना चाहे आराम से इसमें बैठ पाएगा। अब पीछे का भी जो है आपको मैं हेडरूम दिखाता हूँ यहाँ पर। बाकी इंजन अभी जो आ रहा है उसके पावर और टॉर्क की अभी हम बात करेंगे, क्या-क्या जो है उसकी पावर टॉर्क रहती है। सबसे पहले यहाँ से रियर में चलते हैं हम, यहाँ पे क्रोम रोम सारा कुछ मिलता है। अभी एक्सटीरियर की बात करेंगे, सबसे पहले यहाँ से देखें तो ये सीट मेरे अकॉर्डिंग एडजस्ट है।
दो लोग आराम से बैठ सकते हैं इसमें। एडजस्टेबल हेडरेस्ट पीछे भी दिए गए हैं इसके, जो है सेकंड टॉप वेरिएंट से। अब यहाँ बैठूँ मैं तो हेडरूम मेरा चेकआउट करना, ये देखिए हेडरूम में आराम से एक हाथ का गैप है, तो सिक्स वाला भी यहाँ जो है पीछे बैठ सकता है। और यहाँ पे चारों पावर विंडो के साइड बाय साइड कंट्रोल्स हैं। ये ग्रैब हैंडल आपको फ्लेक्सिबल टाइप के दिए जाते हैं। Dual airbags, ABS, EBD जो मेन बेसिक से फीचर्स होते हैं सेफ्टी वाले, ये इसमें आपको मिलेंगे ही मिलेंगे। अब इसका मैं एक्सटीरियर से लुक दिखाता हूँ आपको। एक्सटीरियर चेकआउट करिए। देखो अब डिज़ाइन कलर एक जो है सब्जेक्टिव चीज़ हो जाती है, किसी को ये पसंद आएगी, किसी को ना पसंद आएगी, किसी को इसका बैक जो है रियर प्रोफाइल पसंद नहीं आता। लेकिन मैं अगर अपनी बात करूं, मेरे को इग्निस का डिज़ाइन एक कह सकते हैं ना, जो हैचबैक है, जो आपको स्पेस भी दे जाए और साथ ही साथ बाहर से थोड़ी एक मिनी जैसे पंच वाला, जैसा पंच में माइक्रो एसयूवी सेगमेंट है ना, वो उस सेगमेंट में भी जो है ये एक तरीके से आपको देखने को मिल जाती है। अब सेकंड टॉप लेंगे तो ऐसे ग्लॉसी कलर के एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं। अब एलॉय व्हील्स भी चाहते हैं आजकल लोग कि एक्सटीरियर से थोड़ा अच्छी लगे गाड़ी, तो one seventy five sixty five R fifteen के जो है टायर प्रोफाइल के साथ में ब्रिज स्टोन का टायर है यार, इसमें काफ़ी अच्छी कंपनी का यूज़ किया है। तो एलॉय व्हील्स आपको ऐसे मिलते हैं, काफ़ी अच्छे लगेंगे ये भी। और पीछे आपको डिस्क ब्रेक्स दी गई है, आगे आपको जो है ड्रम ब्रेक्स आपको देखने को मिल जाएगी। अब इसके ओवरऑल अगर मैं हाइट की बात करता हूँ तो हाइट अच्छी खासी है, बलेनो से भी आपको इसमें हेडरूम काफ़ी अच्छा मिल जाता है। जैसे कि मैंने बताया पंद्रह सौ पचानवे एम की इसकी पूरी हाइट रहती है और साथ ही साथ व्हील बेस चौबीस सौ पैंतीस एम एम का इसका मिल जाएगा। बाकी जैसे ही आप फ्रंट में आते हैं, फ्रंट में ये देखिए आपको क्रोम का वर्क यहाँ से मिल जाता है। बेस वेरिएंट से ये चीज़ें आपको क्रोम में देखने को मिलेंगी जो कि काफ़ी अच्छी लगती हैं। बाकी टॉप में पूरा जो है सराउंडिंग में ये क्रोम इसमें आ जाता है। बाकी ये हेडलैम्प्स हेलोजन में ही रहेंगी नॉर्मल, और इंडिकेटर्स भी हेलोजन में, नीचे फॉग लैम्प्स मिल जाते हैं, ये भी हेलोजन में हैं। और फ्रंट में ये देखिए स्किड प्लेट, यहाँ से थोड़ा बम्पर का डिज़ाइन ना डुअल टोन शेड में आ जाता है अगर ये थोड़ा ग्रे में हो तो। ये बेस वेरिएंट से ये चीज़ आपको इसमें देखने को मिलेगी जो कि काफ़ी अच्छी लगती है इसमें। और एक मस्कुलर टाइप का जो है कह सकते हैं ना, बड़ी गाड़ी वाला जो है यहाँ पर फील आपको जो है इस छोटी हैचबैक में आराम से देखने को मिल जाता है। अब जैसे ही आप पीछे की ओर चलते हैं, ओ आर बी एम्स पे इंडिकेटर मिलेगा और यहाँ से पैसिव एंट्री के लिए रिक्वेस्ट सेंसर को ड्राइवर वाले पे भी देखते हैं अभी मिल रहा है नहीं मिल रहा, ड्राइवर वाले तो मिल रहा है। और रूफ रेल्स इस नेक्सा ब्लू कलर में काफ़ी अच्छी लग रही है, ऐसे सिल्वर कलर की। पीछे स्पॉइलर देखेंगे वो भी काफ़ी स्पोर्टी, देखो स्पॉइलर ही एक चीज़ है ना, गाड़ी के रियर लुक को काफ़ी स्पोर्टी बना देता है। यहाँ से देख रहे होंगे काफ़ी अच्छा लग रहा होगा। रियर की टेल लैम्प्स नॉर्मली हेलोजन में रहती हैं, ये रिफ्लेक्टर्स दिए जाते हैं, रिवर्स पार्किंग सेंसर चार मिल जाएंगे। और पीछे जैसे ही आगे दिया गया था ना, ये भी dual tone shade skid plate कह सकते हैं, ये भी इसमें जो है ग्लॉसी ग्रे कलर में, लाइट कलर में दी है, जो कि काफ़ी अच्छा कॉन्ट्रास्ट मैच कर रही है इसके साथ में। पीछे ऐसा कुछ रहता है इसका जो है डिफॉगर वाइपर के साथ में, कैमरा नहीं है, इग्निस यहाँ पे लिखा हुआ देखने को मिलेगा ही मिलेगा। बूट स्पेस जैसी देखते हैं तो बूट स्पेस ये रहता है इसका पार्शियल ट्रे के साथ में, पार्शियल ट्रे इसमें दी गई है। 260 लीटर का बूट स्पेस है, ठीक ठाक है। यहाँ से आपको लैंप मिल जाएगी कुछ इस तरीके से, और यहाँ बूट स्पेस 260 के हिसाब से आपको थोड़ा कम लगेगा, लेकिन इंटीरियर में जो स्पेस है ना, लेग स्पेस, वो काफ़ी इंक्रीज आपको जो है मिल जाता है इसमें। और ये 175, 65 और 15 की स्पेयर व्हील की प्रोफाइल आपको इसमें देखने को मिल जाती है। तो ये है दोस्तों इग्निस, जो कि आपको यहाँ पर सेकंड टॉप वेरिएंट में देखने को मिल रही है। अब भी अगर इस प्राइस में आप इसे जो कंसिडर करते हैं तो एक अच्छी गाड़ी हो सकती है। एक बार चला के ज़रूर देखें। देखो चलाने पे अलग अलग डिपेंड करता है, आप थोड़ा अग्रेशन चाहते हैं गाड़ी में तो वो आपको ना मिल पाए, लेकिन माइलेज और जो रिफाइनमेंट है, अब भी वो जो माना पुराना वाला इंजन है लेकिन अपडेट नहीं किया, लेकिन इस प्राइस पे आपको इसमें रिफाइनमेंट भी अच्छी खासी मिल जाएगी। और इंजन की बात करें तो इंजन जो है 1.2 लीटर का आपको इसमें देखने को मिलेगा, जो कि जो पावर है ना वो जनरेट करता है ये अच्छी खासी 1.2 लीटर का। डुअल जेट तो इंजन है नहीं, क्योंकि उसमें 88 bhp की जो है पावर जनरेट होती है। तो यहाँ जो है इस वाले इंजन में जो पावर है 82 bhp के आसपास जनरेट होती है, 113, 113 न्यूटन मीटर टॉर्क के साथ में। और बाकी जैसे ही अपडेट होता है प्राइस तो बढ़ेंगी, लेकिन अब भी अगर बेस वेरिएंट लेना चाहें, थोड़ा मॉडिफाई करवाना चाहें तो आप इसे ले सकते हैं। तो ये इग्निस डिज़ाइन के हिसाब से थोड़ी यूनिक लगी और हेडरूम भी काफ़ी अच्छा लगा, स्पेशियस काफ़ी गाड़ी है, तो इसे भी आप कर सकते हैं कंसिडर। तो यही थी दोस्तों आज की वीडियो, मिलते हैं एक और ऐसी नई वीडियो के साथ में।